सर अर्थर कानन डायल ता नोबल है, पिशाच को ता, शर्लाक होम्स ता सब्तो मशूर कारनामा, छीनांग बासकर विले हौल, मिथे दिन सर हैंडरी बासकर विले ते डॉक्टर मार्टिमर बिलकुल त्यार मिले ते जिमेके तैसी असी डिवन शैरले रवाना हो गई, शर्लाक होम्स मैनू स्टेशन तक चड़नाया, तरस्ते चुने मैनू आखरी हदाय दित्ती, मैं तो अनू अपनी थियोरी जा शंक्या बारे दासके तोड़े दिमागनू कि सेवी तरां पर बावत नहीं करना चांदा वाटसन, वो भूलिया, क्योंकि मैनू डारे कि तुसी किती हर कलनू एक खास नजरिये नाल देखना ना शुरू कर देओ, मैं चौन ना के उत्ते तुसी जो कुछ भी देखो जा सुनो, उनू बिल्कुल उसे टांगनाल वेर्वे समेत लिखके मैनू पे जो, बाकि सारे काम तुसी मेरे ते चाड़ देना, मैं अपनी थियोरी अपने पर मैंनू एता दसो के मैं किस किसम दियां गल्लां दा वेर्वा लिखके पे जने, उस हरे गल्दा वेर्वा जड़ी इस मामले नाल किसे वी तरह पर तक जा अपर तक रूप्च सबंद रख दी हुई, विशेश तौरते इस गल्दा के इस नमेते जवान बासकर विले नान उत्थोंदे लोग किस तरह नाल पेश हों देने, नाली सर चालसी मौत नाल सबंदत जेड़ा वी चोटा वड़ाता था तो अड़े, समणी आई विश कार ले दिनी, मैं वी अपने तोरते कुछ जांच पर ताल कर केती सी, पर अफसोस के नतीजा जीरो निकलिया, हाईक गल जरूर पता लगी कि अगला संभावी वारस मिस्टर जेम्स डेसमन्ड वाक्के बड़ा पलाती सादू सुबादा बज़ुर्गे, सो इस मामले चोदा कोई हाथ होन दी, तां संभावना कता ही नजर नहीं आउंदी, मैं समय दांके सानू अनू अपनी सोच विचार दिया को लिबार कड़ देना चाहिद है, हुन बस ओही लोक बचे ने, जिड़े उस जंगल च सर हैंडरी बास कर विले दे, आले द्वाले रह रहे होंगी, कि ये बितर नहीं होएगा कि सब तो पहला इस बैरी मूर जोडे तो ही छुटकारा पाले आ जाए, इंज हर्गिज ना कर आर होया, ता सानू उनू कनून देश कंजेज कसंदा मौका मिलेगा, ना ना, एंज बिलकुल ना करना, उनानू तासी अपने शक दे केर्च केरी रखने, ते जे मैनू ठीक तरा यादे ता उना दे लावा वेली चिक साइस हुई है, जंगल दे दो किसान ने, ते अपना द दोस्त माट्टे मर वी है, जिन्नो मैं पूरी तरह सचा ते मानदार समय दा, पर ओधे नाल उत्ते ओधी बीवी है, जिस बारे सानू फिल हाल कोई जानकारी नहीं, इदे लावा उत्धिक प्रकिर्ती प्रेमी स्टेप पल्टन ते ओधी प्रैने, जिस बारे क्या जानता है कि वो बड़ी सुन्दर ते दिलकश मुट्या आ रहे एक कोई Mr. Fractland ने Lefter Hall चरेन वले उन्हा बारे भी हाले सानू कोई जानकारी नहीं इदे इलावा होर भी कोई ग्वंडी होंगे इन्हा सारे लोका मारे तुसी खास जानकारी हासल करनी है मैं अपने वलों पूरी कोशिश करांगा वैसे तुसी हथे आर नाल लेके जा रहे हो ना हाँ मैं सोचया ने हथे जाना ठीक नहीं बिलकुल ठीक सोचया तुसी अपना रिवालवर हर वेले अपने कोल रखना हर वेले चुकनने रहना हैं तुसी थोड़ी देर लई भी अवेस ले नहीं होना साड़े दोवन दोस्ता ने फर्स्ट क्लास दे डबेट समान राख देता से ते प्लेट्पॉम ते खड़े सानू डीक रेए सानू कोई नहीं जान करी था नहीं होम्स ने मार्टे मर तो पुछया नहीं, साड़े कोल हाले ता किसे तरांदी भी कोई जानकरी नहीं डॉक्टर मार्टिमर ने होमस दे स्वाल दे जो आप चगया मैं गल सौंख खाके क्या सकदां कि पिछले दो दिनांच किसे ने भी साड़ा पिछा नहीं कीता असी जदों कदी भी बार निकले चारे पासी साफधानी नाल देख दे रहे ता कि कोई भी शक्की आदमी साड़िया नजरां तो ना बात सके मैं समय दांत उसी दों में हरवेले कठे रहोगे होमस ने पच्छे सिर्फ कल तीजे पैर नू छट गे आम तो औरते जदों कदी भी मैं लंदन ओना ता अपना एक दिन में एते को मन फिरंच जरूर बताउना कल मैं कॉलेज आफ सर्जन्स ता म्यूजियम वेखन चला गया सी ते मैं एक पार्क चे बैठा होते को मदे फिर दे लोकानों वेखदा रहा सी बास करवेले ने किया पर सानू किसे कि समदी कोई भी परेशानी नहीं होई तुस्ता बड़े लापरवा निकले होमस ने बड़े फसोस नाला अपना सेर जोर नालहला होने हा किया मैं तो नू किनला जोर देके किया सी सर हेंड़ी के तुसी किस से भी हालच इकले किते नहीं जाओगे इकले होन थे किते भी कदी भी तो अड़े थे बड़ी पारी मुसीबत आ सकती है कि तो उन्हों अपना दूज़ा बूट मिल गया नहीं जेनाब उता लगदा है हमेशा ले गाइब हो गया अच्छा एंज है के एता काफी दिल्चस्प गल होई खेर होन मैं चलता है गुड़ बाई गड़ी ने सीटी मारी गाड ने हरी चंडी दखाई आसी खिड़कियां को लपणियां सीटांते बैठ गए एस गलनों हमेशा याद रखना सर हेंडरी तो गड़ी रिंगन लगी तो होमस ने किया डॉक्टर मार मिटर ने सानुजेडा तो अड़ा परिवारक किस्सा पड़के सुनाया सी उस ची खास चिताव नी है कि जिस समय शतानी शक्तियां अपने पूरे जोबन ते होन ता जंगल तो दूर ही रहना जदों गड़ी प्लाटफोर्म चो बार निकलाई ता मैं खिड़की विचो चाके पिछे वल वेख्या मैंनो दूर खड़े शारला कोमस दी लम्मी नरोई दे पत्थर दे बुतवाग सेर कड़ी दिखाई दे सफर काफी चोटा ते अनंद आई रहा विचकारला समा मैं उना दोमा सजणा नाल नेड़ता वदाउन ते डाक्टर माटे मर्द दे स्पेनियल कुते नाल खेड देयां बताया कुछ कंटियां वेची जमीन दा रंग बदलान लगा ते उब दामी तो लाल रंग दी होन लगे इटान दी जगा ग्रे नाइट पत्थर नजर आउन लगे लाल गवान चाड़ी दार मैदानां चे चर्दियां दिखाई देन लगे पर पूर हरीका ते होर के संधियां बनस्पती जमेन दे उपजाऊ होन दा एलान कर रही है से पर हवा विच सेल परी हुई सी नौजवान बास करवे ले उत्सुक्ता नालखिड की विचो बार वेखरिया सी ते डेवन शायर इलाखे दे चिरां तो जाने पिछाणे द्रिशा नू देखे खुशी वास चीक्या डॉक्टर वाट्सन एत्थो जान पिछो दुनिया दे बहुत सारे हिस्सियांच को मिया फिर यहाँ बोलया पर मैंनू कोई भी अज़यी जगा नहीं विखाई दिती जिदा मुकाबला इस नालकिता जा सके मैंनू आज तक डेवन शायर दा कोई अज़या वासी नहीं मिलिया जिसने एक या हुए के दुनिया चेस नालो वद के कोई हो जगा वी है डॉक्टर मार में टरने किया उधन ता तुसी बड़े चोटे सी ज़नो तुसी बार बासकर विले हाल नू आखरी बार देखिया सी के नहीं अपने पिता दी मौत विले मेरे मुच्छां भी ने सी फुटियां ते बासकर विले हाल ता मैं जिन्दगीज कदे देखिया ही नहीं क्योंके मेरे पिता साउथ कोस्ट वाली चोटे जेक कॉटेज शिरंदे सी उस पिछो में सिद्धा होना दे एक दोस्ट कोलम रिका चला गया है मैं तो नू दासने हैं कि इस सब मेरे लिए वी उनना ही नव हैं जिन्ना को डॉक्टर वाट्सन लेए मैं ता जंगल नू देखन ले बड़ा उत सुख होयां कि वाकई फेर ता ये समझो के तोड़ी इच्छा पूरी हो गई लो तुसी जंगल दे पहली वार दर्शन करो कैन्या होयां डॉक्टर मार्ट मेर ने डब्बे दी खिड की विचो बार एक पासे वले शारा किता जमें किसे लैंड्सकेप दा सुपनीला चित्तर होयां बासकर विले खासी देर तक द्रिशनों इस तरह एक टक वेखदार ये जमें उदिया नजरां उसनल चिपक के रह गया हूं मैं उदे उत्सुक चेरे देया जे पाव देखे जिना तो पता लगदा सी उस विचेत्तर स्थान दा उसले की महत्तव सी जित्ते उदे विडेरे ना सिर्फ राज कर दे सी बलके उत्ते उना दियां उना अपनी डूंगी चाप भी चड़ी सी वो अपने टूईट दे सूट ते अमरीकन उचारन सुमेत रेल दे डबे वेच बठावया सी फिर्वी उदे खुर्दरे पर पाप परे चेरे नुवेक के मनुएंज लगया कि उस उच्च वांश दी लम्मी वन्शावली दा सच्चा वंश ते असली होन जिड़ा अपनी आकड ते दबंग पुनेली मशूर सी उदे पामा परे चेरे संगने परवट्यां ते बदामी अखा तो दे अंदरली होसले ताकत ते मानदा अंदाजा हो रिया सी जे उस वर्जेत जंगल चे साड़ी ओखी ते खतरनाग खोज लुकी होई सी तो कटो का टजेया साथी आकड दा सी क्यों हर खतरेच पर पूर साथ देगा गड़ी एक सड़क चाप जै स्टेशन होते रुकी ते असी हेठा उपर गए बार नीली स्फैदवार दे पार एक गड़ी सा ड्यूडी कर रही सी जेस नाल दे छोटे छोटे चोटे ट्रटुआ वरगे कोडे जुडे वो एक प्यारा ते सदा रंजया पेंडूई लाका सी पर मैंनू वे वेख केहरानी होई के गेट कोल गुडे रंगदी वरदी विच दो फौजियां वरगे आदमी अपनियां छोटियां राइफलां उते चुके खड़े सान ते जदो असी लंगे ताउना बड़े गौन आल सानू देख्या सक्त चेरे वाले बॉने कोच वान ने सर हैंडरी बासकर विले नू सलाम कीता थोड़ी देर बादी असी एक छोटी जी सुफेद सड़कते तेजी नाल उड़दे जा रहे साड़े दोमें पासे तेजी नाल पेछे रंदे वे चरांदा वरगे मदान उपर व असमान वा अंगुडा काड़ा पन पसर दा जा रहे सी लम्मे ते उदास जंगल दा विशाल द्रेश वारी वारी टेडे मेडे मन हूस पहाड सामने आजान करके लुक जान दा सी वो छकडे वरगी गड़ी एक जगा कोम के होरवी बद कच्ची सड़कुत्ते उतर गई जोस अज़े रंगी फारते कंडियाले गोखुडुवांदे चाडियान डुबदे सूरै दी रोष्णी च चम करेंगा सन। देव डुखा नल परी हुई सी खेंदी हुई लंग रे सी हार मोड ते बासकर विले दे मूँ खुशी दी कलकारी निकल जान दी तियो हर पासे मस्ता मांग वेखदा हुया एक पिच्चू एक स्वाल पुच्छन लगदा उदे चेरे नू देखे सपष्ट लगदा सी के दरी सुन्दर नजर आ रहा सी जादके उस पेंडू लाकेच मैनू चारे पासी कजीव जे रहस दी चादर तनी हुई दिखाई दे रही सी वाता वर्न चिक अंजान जी चितावनी दायसास मौजूद सी पीले पते रस्ते दे किसी कलीन वांग वेचे सं साड़ी लंग नाल अजीब जी अवास कर दे हुए हवा चुड़ के फड़ फड़ान लग पन दे उना उपरों लंग दी साड़ी चकड़ा गड़ी दे पैया दी खड़कडाट दी अतुदास्री अवास दूर तक गूंज रही सी ए सब वेक के मैनू बड़ा अजीब लगया थी कुदरत किस अ जीब टांग नाल बासकर विल्ले वांच दे वारस दे आउन दा सुवागत कर रही है ओ देखो अचानक डॉक्टर मार्टे मर ने कूख के क्या ओ किये बंजर जमीन दा एक टिल्ले वरगा मोड साड़ी सामने आके ओन वड़े जंगल दी चलक दिखा रही हासी ओदे शिखर देख रहा सी जी सुतियसी सफर का रही सी एक ही माजरा है प्रिक्स डॉक्टर मार्मिटर ने पुछे है साड़ा कोचवान अपनी सीड़ ते बैठा हुए आई तोड़ा के पिछे वल्पा मिया प्रिंस्टन जेल चोई कैदी पाज गया जनाब आज तेन दिन हो गया ने उन मैं समय दांके उदी खबर देन वाड़े ले कोई नाम बगयरा भी रख्या हुए गा हां जी खबर देन वाड़े नू पांच पाउंड दाए नाम मिलेगा तर सचाहित है या जनाब के पांच पाउंड ना दी ममूली जी रिकम लें कोई अपना गाड़ गुड़ा होन दा दा मूल नहीं लाएगा क्योंकि ओ कोई ममूली के दी नहीं बड़ा एक खतरना किसम दा हत्यार है जरा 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 जिनी गालते किसे दा भी कतल कर सकता है अखर हो है कौन ओ नाटिंग हाल हिल दा मशूर सेलड़ने जनाब मैनो यक दमो केस याद आ गया एक अजया केस सी जिस होम्स ने इस करके विशेश दिल चस्पी लई सी क्योंकि अपराज समय हत्यारे ने जड़ी प्यानक पशुता ते करूरता दखाए सी वो वाकाई दिल दहला देन बली सी मौत दी सजा नों सिर्फ एसली नहीं मिली क्योंकि मुकदमे दे दोरानों दी दिमागी हालत नों ले कि कई तरा दे शंके प्यादा होगे सांथ उदा कारा इनना प्यानक ते करूर सी इए मन्यां गया कि कोई सही दिमाग दा आदमियों सब नहीं कर सकता साधी गड़ीक उबार उते पहुंची ते साधे सामने अपने स्मुच्चे तब्वेदार पत्थरा दे उगर दुगडियां उचाना टलवाना समेत जंगल दावी स्थार फैले आवया सी उस वे चो लंकिया उंदी ठंडी हवा सदका सानु कामबा छेड़ पया इलाकेची किते उश्यातान हतियारा को म्रिया होएगा जांके से गुफा जा दर्रे विट जंगली पशुवांग लुकिया अपने दिल चो स्मुच्ची मनुख जाती लिया सीम नफरत ते प्रती हिंसा दी जुवाला समेटी बैठा होएगा जिनने उनु कड के अपने समाच चो बार कर देता इना विचारां दे नाल नाल उजाड़ी लाका ते सर्द हवा दिल अजीब के समदी द्याश्यत जी पयदा कर रही सी इत्तो ताके उबास कर विले जिडा सारे रस्ते बोलदा ही आया सी हुन बिलकुल खामोश हो गया सी उन्हें अपना उबरकोट अपने स्रीर नालगोर भी कसके लिपेट लिया सी उप जाऊवा लाका सी अपने पिछे ते अपने पिछे ते हेठां चाड़ाई सी अशे पिछे पौंके देख्या था देख्या अस्त होन्दे सुरेदियां तिर्चियां किरना नदी दियां लेरा होते सोने दियां डूरियां मंग चिल मिला रही है सी बीजे हो ए खेतां दी लाल जी जमेन ते संग्णियां जंग्ली चाड़ियां अपनी अंतिम रोश्णी नल चमकारियां सान। अपनी चाबक नालोना वाले शारा करदा बूलिया। जड़े बासकर विले खांदांदा खांदानी निशां सी। एक पासे काड़े पत्थर दी पुराणी इमारत सी। जी भी तिरेडा मिचों दा पुराणा पंचाक रहां सी। पर उदे सम्ने एक बिल्कुल नमी इमारत सी। जड़े अणुमुकमल सी। एसर चालस दी फ्रीका चुक मा के लियां दी दौलत अपला निर्मान सी लिड़ा ओधी कुवेले दी मौत करके दूरा रहे गया गेट पार करके सीक रस्ते तो लंगे जी दे दोमे पासे संगने चांदा रुक सन जिना दे सुक्के पत्यां तो लंग दी साधी गड़ी दे पई अपनी खड़ खड़ा हट दे नान इक अजीव जी चर्मरा हट पैदा कर रहे सन दोमे पासेओं पुराणे रुकानियां टाणियां पोच गुथियां साधे सेरां उतेक मनहूस जी सुरंग बना रहें सन बासकर विले उस लंगे तीह नेरे रस्ते नू देखके तरब किया जिदे आखरी सेरे विशाल इमारत के से पिशाच वांग खड़ी दिखाई दे रहे सी कि यो किसा इते वाप्रे ऐसी उन्हें थिड़क में जी अवास बचे नहीं नहीं होता दूजे पासे हुए ऐसी होते भी रुखां विटका रजया ही रस्ता है नौजवान वारस ने पाव ही इन चेरे नाले दरोदर देखिया कोई हैरानी वाली गाल नहीं कि मेरी अंकल ने इस जगा इंज महसूस किता हुए जमें मुसीवतां चारे पासी हुआ रही है नहीं वो बोलिया एता ही कजई जगा जिते कोई भी डार सकता है छे मीने अंदर अंदर मैं थी हार पासी बिजली दिया बत्तियां लगवा दियांगा फिर तुसी एस जगानू पचानी नहीं सको ने सुवान ते अडिसंदा हजार पावर वाड़ा बलगता मैं बिल्कुल हवेली दे दर्वाजे दे लगवा मांगा रस्ता एक चोड़े में दांच जाके खतम होया सामने सुन्द हवेली खड़ी सी तुंदली रोश्ने चवी मैं वेक सकदा सी के हवेली दे विचकार ले हिसे इक पोर्च बारनू उबरे आसी सामने दा सारा हिस्सा आई वी दिया वेला नाल्टके आसी विचका आरजड़ी खळी खळी जे काले तब बेद ख़ाई दे रहे सी उजानता खिड़किया सी जा फिर वेला मिचकारों कांध दा रंग जा करे आसी इमारत दे विचकार ले हि नमें बनवाए गये ने डूंगियां कालियां खिड़कियां विच्चों रोष्णी दिखाई दे रहे सी टलमी चात तो उच्ची उबरी चिमनी विच्चों तुवेंदी काली लकीर किसे द्यो वांग वाल खांधी बार निकल रहे सी स्वागते सर हैंडरी वासकर विले हाल स्वागते इक लम्मे का द्दा आदमी पोर्च देहने रेचो निकल के सड़ी चपकडा गड़ी को लाया ते उधा दर्वाजा खोलन लगा उधे पिछे हाल वलो वांदे पीले चान्नन ची कौरत दा कार्वी दिखाई दे रहा सी जड़ी सड़ असमान लौन चो सादमी दी मदद करन लगी। इसले मैंनू ता हुन तुसी इजाजती दियो गुड़नाइट सर ते कदे भी तो अनू मेरियां सिवावां दी जरूरत होवे ते हिचकना नहीं दिन होय जा रात किसे भी वेले बिना संकोच गुला लना। जावटी समान नल परेया होया सी। हालां कि लकड तो उत्ते आई कालों उधे पुराणे पंदी गवा सी। फेर वी उधी शांदार कारी गरी दे प्रभावज कोई कमी नई सी आई। लोहे दे बने दो विशाल कद कुत्यां दे बुथ पेचे एक पुराणे टांग दे आतिश दान चाक बल रही सी। बढ़दे हुए लकड दे डंडियां विचो उठ दियां लाटना विच कार रह रह के तिड़कंदी अवास दे नाल चंग्याडियां हवा चोट रही यां सा। मैं ते सर हेंड़ी ने अपने हाथों स्वल वद्दा की थोड़े गरम कीते क्योंके सफर करके वो कुछ सुन जे हो गय सी। उस विच्छों सी अपनियां नजरां कुमा के रंगदार शीश्यां वड़ी एक पतली परूची खिड़की नू देख्या कंद उते लगियां लकड दियां पटियां कोड पंगे हिरना दे सेरां दे नाल रियोत दे हत्यारा नू भी देख्या विच कार बल दे लेंप दी त स्वीर जिदी मैं कल पना केती सी ए सोच के के ए ओ अमारत है जिस्ट पिछले 500 साल तो मेरे वडेरे रंदे आई ने मैं मुहित होंदा जा रहे हैं मैं देख्या कि अपने चारे पासे नजरां दोडां दिया हुयां उदे चेरे उते बालां बर गी उत सुकता परी चमका गई सी जिदे पीले चेरे उते चकोर काली दाड़ी बड़ी फबरी सी की तुसी उने डिनर लेना पसांद करोगी सार उने पुछे त्यारे पुछ मिंटांची त्यार समझो सर गरम पाणी तो अडे कमरियांच पहुंच चुका है ते और कुछ होरे सर हैंडरी के मैं ते मेरी पत साफदी लोडे किडे नवी हालात मेरे कैन दा मतलब है सर के सर चार्लस ता लग पागे कल्ले ही रहना पसंद कर दे सन इसली असी बड़ी अराम ना लूना दी अच्छा अनसारूना दी सेवा करन योग सी पर तुसता सर जाहरे के एथे ज्यादा मेल जोलवदाना चाओगे ते का अर्डी परबांद चा काफी कुछ परवरतन करना चाओगे तो अड़े कहा ना मतलब है के तुसी तो अड़ी पत्नी है तो काम चाड़के जाना चांदे हो जी ताके तो अनु किसे बाधैसे परेशानी ना होगे पर तो अड़ा परवारी ता सा-ड़े नाल कई पीड पर सच्चा यह हैं, सर के सानू दोवानू सर चालस नाल बड़ा मोशी, बेरी मोर ने पाव कबास्ट किया, उन्हा दी दुखदाई मौत नाल सानू बड़ा ही सदमा हुए है, जिस करके सानू हुन एत्थोंदा वाता वरन बड़ा दुखदाई लग रहे है, मैंनू डार है के असी को निका मोटा कारो बार करके अपना गुजारा करंच काम्याब हो जाओंगे, सर चालस सी द्यालता कारण सी इस लाइक हो गया, तेहुन सर शायद बेतर हुएगा कि मैं तो अनू तो अड़े कमरे दिखा दिया, पुराने हाल दे उपर चारे पासे बने रहें वाली एक चप्टी गैलरी बनी हुई सी, जिस तक एक दूरी पौडी रहें पहुंचिया जा सकदा सी, उस केंदरी स्थांच दो लम्मे वरांडे इमारत दी पूरी लंबाई तक फैले हुए सां, सारे कमरे दे दर्वाजे उनो वरांडे आंच खोल दे सां, मेरा कमरा उसे सी जिदा जिस बासकर विले दा कमरा सी, ते एक दरा बिल्कुल ओदे नाड़ बालाई सी, इमारत दे साबना ले कमरे काफी आधुनिक सां, इना विच कई मुंबतियां जाल रहें से, कंदा दे चमकदार वाल पेपर लगया सी, जिस कार के उते पहुंच दिया ही, जिदा डूंगा प जिदे उच्चाई देके बंडिया गया सी, उच्चे पासे जड़ा के एक मंच वांग बनाया गया परवार दे मेंबर बैटके खाना कांदे सी, ते निमा हिसाओना दे निर्बर लोकान ले रिज़ाओ सी, एक पासे एक मंच बने आसी जिते गौन्व जाउन वाले बैटते सादे सिरां ते काले शतीरां दी छात सी, जिस उपर तुँ एनल काली होई छात दिखाई दे रहे सी, जिना खंबे आउते छात टीकी होई सी, उना आउते मशाला लगियां साद, जिना नुझे बार देता जायता उते हरे एक कोना रोशन होके अजाई रंगीन चलकी पेश क कर दा के ना सिर्फ पुराने जमाने दे पोज दी ताजा याद हो जांदी बल्के उत्हों दा पारी बहौल भी काफी हलका नजरों लगदा, पर हुन उन ता एक शेड़ दार लेंप दी मद्धम जी रोशनी दे के रेच काले कपड़े पाई, दो जोए आदमी बैठे सी, ज जो दिखाई दे रही से, जो एव अपनियां खामोश अखानाल कूर दे हो जानू पै पीत करना चौंदे होन। इस गलते मैंनों कोई हरानी नहीं हो रही के मेरे अंकल एस तरांदे कार्च कल्ले रहन दे होई कबरा आ गया सी, फिर भी जे तो अड़े इच्छा होए था, असी अज जल्दी जाके आप आप आपने कमरेच आराम कर दियां, हो सकता है सानू ए थे, कल दी स्वेर बुदेरे खुश्गवार लगे, अपने कमरेच जाके मैं बिस्तरेच जानतू परला परते एक पासी सरका के खिड़की चुबार देखिया, खिड़की के छोटे जे कादे मैं दानवल खुल दी सी, एड़ा हॉल दे दर्वाजे दे सामने सी, उस सोगे रुखां दे दो चुंड सी, ज टाना दे, टुटे कड़ी दे नाल मैनू उदास जंगल दाटे ड़ा में डग कुमन केर दिखाई दे रहा सी, मैं पर दे खेच दे ते, ते हुन मैं आराम करना चौंदा सी, ठक्या होया हुन दे बाब जूद भी मैनू नींद नी आ रही सी, नींदी पाल चपया मैं इदर उद्धर पासे मारदा रहे हैं, पर नींद सी के आउन दा नान इसी लह रही, दूर के दरे कोई कड़े आल हर चुथाई खंटे बाद गूझ उठदा सी, वरनाई दे लावा उस होए लिज मौत वर्गी चुप वापरी होई सी, ते फेर अचानक गुडी रात विचकार मेर कन्ना नेक गूंज दी हुई आवाज मौ साफ सुनेया, वो किसी औरत दे रोन दी आवास, येंज दबी दबी, कुटी कुटी जी, ते वे बड़ी कोशिश दे बावजूद भी होदी, प्यानक पीड दबाया ना दब रही होई, मैं यक दम उठके पलंगते बैठिया, ते परिया इंदरियानू चितन करके, मैं सुनन दी कोशिश करदा रहा परोदे इलावा होर कोई अवास नहीं सुनाई दित्ती, सिवाई कड़े आल दे, कंटे ते, कांध ते चड़ा येंज वेलां दे, पत्यां दी, सरसरहट दे अंग सत्वा, मेरी पिट हाउस वाले स्टेपल्टन, अगली स्वेर दी ताजा खुबसूर्ती ने साड़े दिमागां तो उस उदास ते मंदे पर बावनों खासी हद तक दूर कर देता, जिस दाय सास सानू दों आनू पहली बार बास कर विले हाल छोया सी जदो सर हेंड़ी ते मैं नाश्ता करन बैठे ता जंगले दार उचियां खिड़कियां विचो आंदी, चमकदार तो अपने कमरा पार देता सी, विचकार खिड़कियां दे के नारेयां उते बढ़े, उस वन्श दे जंगी हत्यारें दी, फिकी छांवी पैरी सी कंदा उते लगियां, लकड़ दियां, पटियां, उस सुनेरी तुपदियां केरनाच तांबे वांग चम करेंगां सन। उस महालनू वेके उस वेले सोच सकना वाकई बड़ा मुश्किल सी, के ए उही कमरा जिने पिछली रात अपने मनहूस वाता वन सदका साड़े दिलानू ड्रा देता सी, मेरा ख्याले कल रात असी, इत्थे जो कुछ वे मैसूस केता उसले, इस करदी वजाय सानू अपने बड़ी अजीब जी लगी सी, होने सी यक दम, ताजा दम ते ठीक ठाका, सो होने सब कुछ बड़ा खुश गवार लाग रहे हैं, पर इस सिर्फ साड़ी कलपना भी नहीं हो सकती, मैं जवाब देता है, कि तुसी राती किसी औरती वास सुनी सी, मेरा मतलब है किसी औरती करदा रहा, फिर कुछ सुनाई नहीं देता, जिस तो एहो सिटा कड़िया कि ए कोई सुपने वरगी गल होएगी, मैं उनू बिलकुल साफ ते सपष्ट सुनेया सी, ते मैंनू पकाई की नहीं कि वाकाई किसी औरती वाजी सी, सानू फॉरन इस बारे पुछ गिच करनी चाह पीले पांदी चलक होर पीली हो गई सी, वो ता चेरा बगगा फूस हो गया सी, सर हेंडरी इस का अर्चता सिर्फ दोई आरता ने, वो बोले है, एक ता पंडे मांजन वाले नुकरानी, जड़ी दुझे ही सेच सुन दी है, दुझे मेरी बीबी है, ते उस बारे मैं दावे नल कह सकता है, कि ओवाजां उस दियां नहीं हो सकती है, ते केंदा होया चूट बोल रही है सी, क्योंकि संजोग है जो गया कि नाश्ते पिछो वरांडेच, मेरी मिस्स बैरी मोर नल मुलाकात होगी, वो सुझे तुप सिदी, उदे चेरे ते पहरी सी, वो एक लम्मी चोड पलका रही मेरे उत्ते नजर मारी, साफ जाहर सी के राद देह नेरे चोही रो रही सी, ते जो रो रही सी, तो दे पती नू एगा लाजमी तोरते पता होने चाही दिये, पर जान दे होयां भी के एगा लुकी नी रह सकती, बेरी मोर ने चूट बोलन दा खत्रा मुल लिया, आखर उने इंज क्यों किता, ते ओक क्यों फुट फुट के रो रही सी, ओस खुब सुरत पीले चेरे ते काड़ी दाड़ी वड़े आदमी दे इर्द गिर्द, शुरू तो इस शाकते रहसता एक महाल जया बनदा जा रहा सी, जिड़ा लगा तर वद्दा ही जा रहा सी, आ ये संबग है कि वा आदमी बेरी मोरी सी, जी दी चलका सी, रिजन्ट स्ट्रीट वाली उस बगीच देखी सी, उदाड़ी वड़ा थे दो में एक हो भी सक देने, कोच वान ने दसिया सी कि वा आदमी थोड़ा छोटे का द्द है, पर हुलिये दे मामले चे अक्सर लोका तो गलतिया हो जान दियाने, पर मेरे समने स्वाल है सी कि इस मामले नो सुल जाया कि में जाये, जाहर सी कि सब तो पहला गरिम पेन दे, पोस्ट मास्टर नो मिले आ जाये ते पता लाया जाये कि की लंदन तो जड़ी टेलिग्राम पे जी गई सी, उवा कई बैरी मोर्दे जो बहुत सारे कागजाद देखने सान, सो इस कामली उसमा मैंनो मुनासब लग गया, चार मील लम्मी पैदल यातरा काफी खुश गवार रही, जंगल दे के नारे के नारे तुर्दो है, मैं एक छोटे जे शांत पिंड़च महुंच गया, उते सिर्फ दो ही मारता सान, जो इस टेलिग्राम बारे चंगी तरह याद से, बिलकुल जनाब हो बुले है, मैं मिस्टर बेरी मोर नू टेलिग्राम हैदायतान सारी पे जी सी, की दे हाथ पे जी सी, अपने इस लड़के दे हाथ, क्यों जेम्स, पिछले अफ़ते बास कर विले हाल, जो मिस्टर बेरी म जो इस लड़के जी सी, ते उनना ने क्या सी, क्यों आनू फॉरं दे देंगे, क्यों तेरी मुलाकात मिस्टर बेरी मोर नल होई सी, जानतों ननो किते दूर नेड़े ओं देखिया सी, नहीं सर मैं दस्याना, क्यों परली मंजल ते किते कामकार रही सी, जे तो उननों नों परली मंजल ते कामकार रही सी, उनने था जाहर हैं कि उनना दी बीवी नों पता होना चाहिए जाहिए कि उस वेले किते ने, पोस्ट मास्टर ने चिड़के क्या, उननों टेले गराम ता मिल गई है न, जे किते कोई गड़बड होई है ता ये शिकायत किसी हो नों नहीं को मिस्टर बैरी मोर नू करनी चाहिए जाहर सी होने सबांदे छोर पुचकेच करन दा कोई फायदा नहीं सी होंज दी हुशारी दे बाब जूद भी साड़े कोल इसकल दा कोई सबूत नहीं सी के बैरी मोर दो लंदन च नहीं सी मान लो जे उत्थे सी ता उही आदमी आखरी समय सर्च चार्लस नाल सी ते उही वारस दा पिछावी कार रहा सी उन्हें उदे लंदन पॉंचन पिछों ये तो की साबत होंदे की ओ कुछ होर लोकाली काम कार रहा जाओ दी अपनी कोई खतरनाक स्कीम है बासकर विले परवार दे पिछी हो दा अपना की लालच हो सकता है मैं उस तमकी पर एक हत बारे सोचे है जिड़ा टाइम जख बार दे के लेक दे कर कटकी चिपका के पेट जया गया सी पर ओ कम किस्ता सी बैरी मोर जाओ किसी अजय आदमी दा जिड़ा ओधी कार्ट दे लगया होया है मैंनो ते एक को देश नजर आया हो भी सर हैंडरी दा ख्याल सी कि जी बासकर विले परवार दे लोकानों पैपीत करके तो पजा दिता जाए पर जिंदगी पर आराम नाल रेंड ली बैरी मोर जोड़े नुक्षान दा टिकाना मिल जाएगा पर एगल जच दी नहीं सी पही क्योंकि जीड़ी जबरदस्ते खतरनाक अद्रिश साजिश इस नौजवान जगीरदार हैंडरी बासकर विले दे एगद गिर्द बुणी जारी सी उस तो पहला जीड़ी सर चारलस सी मौत हो चुकी सी ये सारियां गलना इस विचारदा विरूद कर रही हैं सान के एड़ी ममूली गल ली एड़ा प्यांकर कदम नहीं सी चुक्या जा सका खुद होम्स ने भी एगल कई सी कि उस कोण खून तक जनने भी संसनी पर एक केस आई नहीं उनना सारे अनलवा दोखाती उलजिया होय कि इस एह है उस सुन सान विरान रस्ते तो वापस मुढ़ दे होया मैं मनी मन प्रार्तना का रियासी के मेरा मित्तर अपने जहना जिना जरूरी कमाज उल्जिया हुया है उना तो जल्दी मुक्त होके थे आजाये थे मेरे मुड़े थे इस जिम्मे वारीदा बोज लाके खुद संबाड लए अचानक मेरे विचारा नो समय जबर्दस चटका लगा जो तो पिच्छो दोड़ दे हुए कदमानी आवाजां दे नाल किसे ने मेरा नाल लाएके मेनो गुलाया मैं सुमीद नाल फारण पल्ट के देखिया कि शायद डॉक्टर मांटे मर होएगा पर उदो मेरी हराने दी हादना रही कि अजनबी नो अपने पिच्छी आउंदे देखिया एक छोड़े कादा पतलू जा कलेन शेवड आदमी सी जिदा चेरा लम्मा दे जबारा पतला सी सानवर गे वाडा वाडा हो आदमी ती ते चाड़ी दे विच का अरिदा होएगा उनने ग्रे कलर दा सूट थे नाल ती लिया वाडा हैट ले होया सी उदे मुड़े ते जड़ी बुटियां कठियां करन ली टीन दा एक बकसा लटकरे है सी इक हाथे चहरे रंग दा ते तलिया वड़न वड़ा नेट पड़े आसी मैन उमीद है तुसी मेरी इस गुस्ताखी नू माफ करोगे डॉक्टर वाट्सन को हौंकदा होया मेरी को लाके बुलिया ये थे जंगल दे पेंडू उलाके चे रैन वाले असी लोक बड़े सिद्धे साधे किसम देयां ते जान पच्छान कराए जान दी रसंत दी उड़ी इकल नहीं कर दे वैसे तुसी मेरी बारे साधे दोवा दे सांजे मित्र डॉक्टर मार्टे मर तो जरूर सुनेया हुएगा मेरा ना स्टेपल्टन है मेरी पिट हाउस चराना तो अड़े टीन दे बक से ते हाथ चे नेट नू देखके मैं समझ गया सी मैं किया क्योंकि मैंनू पता सी कि मिस्टर स्टेपल्टन एक प्रकिर्ती प्रेमी है पर तुसी मैंनू के में बचानेया मैं मार्टे मर नू मिलन ली आया सी जदो तुसी एदरो लंगे ता हुना ने अपने दवा खाने दी खिड़के जो इशारा कर दे हुए दस्या मैं भी इस रस्ते तो वापस जाना सी ता मैं सोचे के उना मैं दोड के तो नू पकड़ लगा ते अपने बारे दास्तियां कुछ दूर दा साथ ही हो जाएगा मैंनों महीद है कि एत्थों दी बुड़का बड़ रस्तियां दे सफर करन पे चों सर हेंडरी दी हालत कुछ ज्यादा बुरी नहीं होई होईगी नहीं यू बिलकुल ठीक ठाक नहीं सानु सार्या नू इस गल्दा डार सी के शायद सर्ट चालस दी तुखदाई मौत दी बाद नमा जगीरदार एथी रेन तो इनकार कर देगा पर एचोना भी अपने आपट बड़ी ज्याद दी है कोई रही सादमी है थी आके अपने आपने आपने इस उजाड इलाके चे दफन कर दए पर मैं समय दांके तो अनुए गल्दसनी जरूरी नहीं कि इस इलाके दी बेतरी लई इंज करना जरूरी वी है मेरे ख्याल चे इस मामले नू लाके सर हैंड़ी नू किसे तरांदा अंध विश्वास ना पैर नहीं होईगा मेरे विचारता जया कुछ नहीं है वैसे तो उनुए इस कहानी दी जानकारी तो होईगी कि कोई पिशाच कुता है इस खान दांदे पिछे प्या होया है हा मैं उन सुने है इतो दे किसाना नू इस ते किना यकीने देखके हराने हुँदी किनने लोग सों खान ली तियार ने कि उन्हाने इस प्यानक जानवर नू जंगल चे देख्या है उन्हें मुस्कुरों दिया होया किया पर उतिया अखांच मैंनू अजय पाव नजर आ रहे सी जिना तो साफ पता लगदा सी कि उखोदे इस मामले नू गंबेरता नाल लाय रहे सी इस कहाणी ने सर चार्लस दे दिमाग ते बड़ा मड़ा असर पाया सी मैंनू कोई शक नहीं कि उसे करके उन्हान दा ए दुखदाई आंत हुया पर क्यमे उन्हाने अंदरी कजया तना पार गया सी कि किसे भी कुत्ते दा दिखाई दे जाना उन्हान दे बिमार दिल ते खतरनाक टांग नाल सर पा सकदा सी मैंनू लगदाई कि अपनी आखरी रात नू उन्हाने जरूर कोई अज़ेई चीज देखी सी उस रुख़वडी सड़क दे विचकार मैं उस बिर्द आदमीनू बेहत पसंद करदा सी तो मैंनू यकीन है कि उन्हान दे नालो थे जरूर कोई प्यानक कटना वापरी होएगी उन्हान दे दिल ता पहले ही कमजोर सी पर तो अनुए दा पता किमें लगया मेरे दोस्त डॉक्टर मार्टिमर ने मैंनू दस्या सी यानि तो अड़ा मतलब है किसे कुटे ने सर चारलस अब पिछा की था जिदा नतीजा है होया कि उद डर्दे मारे मर गए है ना कि तुसी यदे लावा हुर कोई बेतर कारण दा सकते है मैं आजे किसे नतीजे थे नहीं पहुंच सकया कि मिस्टर शारलाख होम्स किसे नतीजे थे पहुंच गए ने उना शब्दा नू सुनके बिंद के लई मेरे सार रुग गए पर अपने साथी उते नजर मारी था उदे शांद चेरे ते स्थे रखान वेके लगया कि उदा मैंनों हैरान कर देंदा कोई रादा नहीं साड़े लिए इंज जाहर करना बेकार ये डॉक्टर वर्टसन कि आसी तो अड़े दोवां बारे कुछ नहीं जान दे वो बोलिया तो अड़े जिस उसी कारना में थे साड़े लोकां तक पहुंच चुके ने इसलिए तो अड़े बारे इसी पहले ही बड़ा कुछ जान दे है वैसे वी जदो डॉक्टर माटिमर ने मैंनो तो अड़नान दस्याता हूँ तो अड़ी असलियत तो इंकार नहीं कर सकदा सी मुझे तुसी तो आई होता जहार है कि मिस्टर शारलक होम्स दी भी इस मामले ची डूंगे दिल्चस्पी है इसलिए मैं सुबाब कुछ सुकता वास जाना चाना कि उन्हा दे इस मामले बारे की विचाते मैंनो अफसोस है कि मैं इस स्वाल दा कोई जवाब नहीं दे सकदा कि मैं तो अटो इक होर स्वाल पुछ सकदा जरूर पुछो पर मैं आजे इस वारे कुछ नी क्या सकदा कि उदा उत्तर देवी सकांगा के नहीं कि मिस्टर शार्लक होम्स एते खुद आके सानू अपने दर्शना नाल निहाल करनेंगे आजे ता फिलालो लंदन छड़न दी स्थिती च नहीं क्योंकि कुछ हूर जय महत्तपूरन केसने जनानू फोरन निप्टाए जाना जरूरी है ये ता बुरा होया क्योंकि जे वे थी आजान दे ता शायद माम लेती कुछ रोष्णी बोंदे लेड़ा पूरी तरह साड़ी समझ जो बार है पर फिर भी जे तो अड़ी चानबीन दोरान तो अनू किते वी कोई जही संभावना नजर आए कि मैं तो अड़ी किसे काम आ सकतां तुसी बिना चेज़क मैंनो आगया दे सकतां मैं हर वेले तो अड़ी से वाली त्यारां अड़ी जे तुसी अपने शंक्या बारे कोई संकेत देओ जाए दसो के तुसी एस मामले दी चानबीन किस तरह करने चाओ देओ ते शायद मैं भी तो अड़ी कोई सहता कर सकां जा कोई सला दे सकां तुसी तसली रखो मैं ताय थी सिर्फ अपने दोस सरहेंडरी नाल तोड़ा को मनफिरन लिया है इसलिए मैंनों किस से वी के समदी कोई मदद नहीं चाहिए दी बहुत खोब स्टेपल टनने किया तो अड़ा साफधान ते स्तर्क रहना बिलकुल ठीक है ते तो अड़ा मैंनों चिड़कना भी अपनी जगा बिलकुल सही है क्योंकि मैं बे मतलब ही अपनी लातडाई जा रहे है मैं तो अनू यकीन दोवाना केस माम लेनू हुन मैं तो अड़े समने दुबारा कदी नहीं दोहरा मांगा असी का जई जगा पहुंच चुपके सी जित्थू एक पतली जी पगडंडी सडक विचो निकल के कादे में दान चु हुन्दी हुई जंगल दे पुल पला में आँच गवाच गई सी सजे पासी एक पत्रेली पहाडी सी जेस चो किसे जमानेच इमारती कामली ग्रे नाइट पत्र कड़णली काफी खुदाइ किती गई सी उदा सिद्धी चड़ाई वड़ा अगला हिसा सा डेवाल सी ते उस होते जगा जगा छोटिया वडिया जंगली चाडिया उगियां सें जेडियां वदी काली टीस्टी तक फेलियां सें उना विचकार दूर सलेटी रंग देतु हैं दीक मुटी लकीर लहराउं दी होई असमान वल उट रही सी जंगल देश रस्ते ते थोड़ी दूर चल के यसी मेरी पिट हाउस पॉंच जावांगे वो बुलिया जे तुसी एक कंटे दा समा काट सको ता मैनू अपने कार ले जाके तो अनू अपनी पैननाल मिलवांच बड़ी खुशी होईगे मेरे दिमाग जब पहलना विचार नहीं आया कि हुण मैनू सर हैंडरी कोली जाना चाहिए पर फेर मैनू ओना कागस पत्रां दा ख्याल आया जिना नालोदी मेज पर ही हुई सी जहार सी मैं उस कामचोदी कोई मदद नहीं सी कर सकता तो होम्स ने भी मैनू सबस्ट हगाय देती सी के जंगल दे गवांडियां दा निरिखन भी करना चाहिए इस लए मैं स्टेपल टन दा सदा सविकार कर लेया ते सी दो में उस पक डंडी ते तुरन लगे ये जंगल भी बड़ी शानदार जगा है वो इत्थों दी उची निवी हर्याली दे अनकर पत्रां दी लहरदार पहाडी लड़ी उते अपनिया नजरां दोडांदा होया बोलिया तुसी जंगल कदे भी बोर नहीं हो सकते ते इस लुके हैरान कार देन वड़े रहसां बार ये तो दे पुराने रहन वाले ता मैंनू हाले भी नमा बंदाई केंदी है असी ये थे सर्च चारलोस दे आके रहन दे थोड़े दिना बादी आगे सी पर मेरी शौक ने मैंनू इस सारे इलाके दे चारे पास एको मा देता मैं समय दाय थे कोई एक कद्दा बंदाई जिया होएगा जड़ा इस इलाके नू मैं तो बेतर जानना होएगा कि इस इलाके नू जानना बड़ा मुश्कल काम है बड़ा ही ज्यादा मुश्कल हून मिसाल दे तो आरते इस उत्तरी मैदान नो देखो जिदे किनारे ते दो चितर पहाड़िया नजर आ रहे हैं नहीं कि ये ओ संगनी हर याली बड़ी जगा नजर आ रहे है न तो आनू हाँ हाँ क्यों नहीं लगदा उजगा बक्की नळवद उपजा हुए स्टेपल्टन हसिया ओ ग्रेट ग्रिम पेन मायर है प्यानक दल दल उथे एक गल्त कदम प्या नहीं कि आदमी होए जा जानवर मौत पक्क अज़े काल दी गाल है कि एक जंगली टट्टू पटगदा हुए उथे पहुंच गया बस होतो बाद वापस नहीं आ सकया मैं काफी देर तक उदी दल दल दे बार निकली गर्दन वेखदा रहा फिर आकर ओवी होदे बाकी जिसम बांग अंदर ता सगई गर्मियां दे सु के मौसम चविये नूँ पार करना खतरनाके पठंडी रूत दी आयना बरसातां पे छोता है जगा बड़ी खतरनाक हो जान दी फिर वी मैं दे विचकार वो अपना रस्ता लगदा होया जा सकदा हां ते जियोंदा वापस आ सकदा हे पगवान ओ देखो इक और बाद किसमत कोई ब्राउन रांग दी चीज उस हरी दलदल विचकार बुरी तरा चट पटा रही सी फिर एक लम्मी गर्दन चट काखा के उपर वल उठी ते एक दिल नू ड्रा देन वली तिखी चीक जंगल जगोंड गई सूंदें डर दे मारे मेरा स्रीट ठंडा पया गया पर मेरे सा वक्ये दे मौसमज इननों इदरों जान दी आदते ते बर साथ तो बात था फर केना दी समझ ता तक नहीं हो दा जटता के दलदल फस नहीं जान दे बड़ी खतरनाक जगा है ग्रेट ग्रिम पेन मायर बड़ी खतरनाक पर तु अड़ा केना है कि तुसी एदे विचकार हो लंग सकते हो बिल्कुल दरसल एदे विचकार एक दो रस्ते अजय ने जिनानों इक होशे आरते फुर्तिला आदमी इस्तेमाल कर सकते है मैं आओ रस्ते लब लए ने पर तुसी एदे खतरनाक ते प्यानक जगा चो लंगना चोंदे हो इन जय के ओ दे तुसी ओस दूरी द जगा बढ़ियां दुरलब के समदियां तितलियां ते जड़ी बुटियां मिल रही ने बशर्ते तो अड़े चो थे पॉंचन दी हिम्मत होई किसी होर दिन में अपनी किसमत अजमावांगा उन्हें मेरी वल्त हैरानी नाल देख्या पगवान दे वास्ते इस विचार नू वो बोलेया नहीं ता तो अड़ा खून मेरे सिर पहेगा मेरी गाल मननों के तो अड़ा उथो जियोंदे वापस ओना दा कोई चांस नहीं उता कुछ बढ़ियां अजीबो गरीब नशानियां ने जिना करके मैं इंज कर सकता जरा सुना ता अचानक मैं को क्या एक ही है एक अजीबो गरीब ते उदास विरलाप वरगी अवास जंगल विच फैल दी जा रहे सी उन्हें उत्थो दे सारे वाता वरनों दहला देता सी फेर वी अंदाजा लोड़ा बड़ा मुश्कल सी क्योंकि तो आरे सी एक हलकी पिनपना हट वरगी चीक एक तेज गुर्राहट दे रूप चुबर दी गई थोड़ी देर बाद वो फेर एक पिनपना हट वरगी उदास विरलाप दे रूप चुझ दी डूग दी चले गी उद्धों स्टेपल टन ने मेरी वल देखिया थे उदे चेरे ती अजीब जैपा उसी ये जंगल भी बड़ी अजीब जगा हो बोले पर ये वाज कैसी सी इतों दे किसाना दा कहना है कि ए उस बासकर विल्ले वाड़े पिशाच कुते दी अवाज है जिड़ा अपने शिकार नूँ बुला रहे है मैं पहले भी एक दो बार ये इस अवाज नूँ सुने आए पर उ कदे नी तिखी नी सी हुंदी मैं दैशत न कर दी दिखाई नहीं दितनी ए दो में कांस अड़े पिछे एक पहाड़ी दी टी सी ते बठे उची उची कांग कांग कार रहे सी तो उसी ता एक पड़े लिखे ते गुणी गया नी आदमी हूं मैं क्या मैं समय दान तो अन्वेस तरा न दिया बकवासांच कोई विश्व अवास नहीं है तो अड़े ख्याल चे इस विचित्तर अवाजा की कारण हो सकना है कई वरी दल दल चो भी है जहीं है जीव आवाजा ओन लाग पेंदिया नहीं जो तो मिट्टी हेठा नू बैठती है जा फिर पानी उपर नू आंदा है जा फिर अजही कोई होर उथल पु हो चुकिये पर जंगल चे सब कुछ संभवे हाँ जी ते मैंनू इस गाल दी कोई हैरानी नहीं होएगी के हूं असी जो कुछ सुने है उस जाती दे किसी आखरी बगले दी आवाज होए ये ता बड़ी विचित्तर ते अजीब हो गरीब जी आवास से जेडी मैं अपनी जि दे केटी रंग दे गोल गोल पत्राँ दे केरिया नल्टकी होई सी कैन दा मतलब एसी कि उत्ते काफी तदाद इच नजर आ रहे सं किए उ बक्रियां दे वाडे ता नहीं जी ये साड़े सतकारत वडेरियां दे करने मुडले मानूब काफी तादाच दल दल दे असे पासे पर इता चंगा खासा पिंडे केड़ा जमाना सी जद वे थी अबाद सन। मैं किया न मुडले मानव याने इतिहास लिखे जान दी शुरुवात तो पहला दी गाले नियोलिथिक मानव दे जमाने ले कोई निश्चित तारीख नहीं दसी जा सकती हो मुडले मानव कर दे की सी वे ना टलाना ते अपने पशु चराओं दे सी पत्थर दे कोहाडे आउपर जदो तामबे दी तलवार पारू हों लगी ता उने हुदाई करके जमी पहाड़ी ते दूजे पासी उदा सुबू थे हां डाक्टर वाट्सन तो अनुएस जंगल बारे बढ़ियां अनुखी अंगलना पता लगनी हैं वो जराइक चैनली मैनू माफ करना ही लाजमी तौर ते साइक्लोपाइडेस सी एक मक्ही जा मच्छर वारगा कोई वड़ा क पहाड़ी ते दूजेडा साड़े रस्ते थी फड़ फड़ांदा होया लंगया अगले चिन स्टेपल टन हैरान कर देन बड़ी फुर्ती ते तेजी नाल वो पिछे दौड रही असी उदो मैं पैपी जया हो गया जो तो मैं वेख्या उखीडा सिद्धा दल दल वाल जारे आसी क्योंकि मेरा जानकार एक छेनले वी रुके बिना चाड़िया विच कार बुर्क दा कुददा होया उदे पिछे पर जया जारे आसी उन्हों फड़न ली अपनिया तितलिया फड़न वड़ा जाल वी हवाचल लाय रहांदा जा रही आसी वदे सिलेटी रंग दे कपड़े ते उदी टेड़ी तिर्ची उचल कुदध वड़ी दोड़ उस समय उन्हों वेक विशाल देही कीड़े दरसा रही सी मैं अपनी जगाते खड़ा उन्हों पिछे कर दिया देख रही आसी ते मनी मन उदी हैरान कर देन वड़ी फूर्ती दी तारीफ वी कर रही आ सी के जे के ते उख खतरनाक प्यानक दल दल चोदा एक पैर गल्त पुट्या गया था पता नी की होएगा उदोई मैंनू अपने बेच्छे पैराना खड़ा कॉंदा सुनाई देता पौंके वेक्या उस रस्ते उपर एक औरत नू अपने नस्दी कॉन्या वेक्या उसे पिल्कल नेडे नहीं आगे मैंनू कोई शक नहीं सी कि ओही मिस स्टेपल टन है जिस बारे मैंनू दस्या गया सी क्योंकि उस जंगल चौरतां दी गिंती बहत ही हों दी संभावना बड़ी काट सी ते मैंनू याद आया कि मैं किसे नू उस बारे कहन दिया सुनिया सी कि बेह पल्टन जिते एक सदारंचे रे मुरे दादमी सी, उत्यों दी पैन दी खूबसूरती अड़ी बे मिसाल सी, कि मैं अज तक इंग्लेंट किदरे नी सी देखी, उत्यों मान पर एचे रे दा नक, नक्षा, इस खूबसूरती नल तराशिया हुए लग रहे हैं सी, कि जे उत्यो डॉल देदेफ अबधी पिशाग्चोव चित्तर जंगल देश निर्जिंद रस्ते उते देव लोग तो आई किसी अपस्रावर्गी लग रहे सी, जो तो मैं को मैं आता होदी आखा अपने प्रा आते ठीकिया हुएं सन, पर फिर उकाली कदमा नल तुरदी मेरे को लाई, म इसे चेन, फोरन लंदन वापस चले जो, उधे न शब्दानों सोनू, मैं मूरक्ता पर इहरानी नल उस्वल वेखता रहे गया, उधी आखा देख रहे हैं सांती, वो अपना एक पैर बड़ी बिच्यानी नल जमीन ते मार रहे जी, क्यों वापस चला जा मां मैं, मैं ओफ तुसी मर्द लों केने बेवकूफ के हुन देओ, परेशान जी अवास्ट बोली, कि तुसी एनना भी नहीं समन सकते ही, कि जदों कोई चेतावनी तो अड़े पले ली हुन देओ, चले जाओ, वापस लंदन चले जाओ, आज रात नों ही चले जाओ, किसे भी केमत ये तो बार निकल जाओ, चुप, मेरा परा आ रहे है, मैं जो कुछ केया है, उदा एक शबद वियो दे सामने ना कहना, तो फिरो थोड़ी जी अवास्ट बली, कि तुसी मैंनों सामने वाड़ी चाड़ी दा एक फुल ले आदे होगे, साड़ी एथे जंगल च कई तरा आदे रांक बरंगे फुल हुंदे ने, वैसे एत्थों दी खुबसूर्ती देखन डी तुसी थोड़ी देर ना लाए, स्टेपल्टा नों स कीड़ी दा पिछा विच कार चड़ के वापस पर ताया सी, उपाज दौड करके उनू साच अड़या सी, ते चेरा पा करया सी, हेलो बै इकलो पाई डेस ता पिछा का रहा सी, उब बड़ाई दुरलब है ते इस मौसम चा कदी नहीं वेखिया जान दा, और सोस क्यों मेरे हथो निकल गया, उन्हें निराशा नल से रहलाया, परोधियां चोटियां चोटियां अखा लगा तार मेरे उत्ते ते उस सुंद्री उत मेरे विचार चाता है सर हेंड्री बासकर विलेई ने, नहीं, नहीं, मैं जवाब देता है, मैं ता एक सदारन आदमी हा, पर उना दा मित्तर जरूरा, मेरा ना डॉक्टर वाटसन है, उदे मलूक चेरे ते शर्मिंदगी दे पाव नजर आई, फिर ता असी गल्द फहमी च एक दूजे नल गल्लां कर दे रहे, उब ली, आखर तो अनुगाल करन दा समाई किना को मिलें हुएगा, उदे पराने उस वाल्द स्वालिया, नजरा नल बेखते हैं क्या, मैं सोचे आसी डॉक्टर वाटसन कोई महमान नहीं, बलके एत्तों दे रहेंड वाले ही नहीं, उ थोड़ी देवर पैदल चलन पिच्छों से जंगल दे एक पुराने मकान दे सामने पहुंच गए, किसे जमाने चोने जरूर चंगे दिन वेखे होनगे, तो किसे लम्मी चोड़ी चरागा दा फार्म हाउस रहा हुएगा, पर हूंतों काफी उजाड दिखाई दे रहा सी, जेनों थोड़ी बहुत मुरम्मत करके रहा हैं योग बना ले आ गया सी, उदे आसे पासे एक बाग भी सी, पर रुख जंगल ते हो रुखा नलो चोटे ते रुण्ड मुण्ड जैसन, कुल मलाके उत्हुंदा पर बाव रहस माई ते कसमेला जे लाग रहा सी, एक जीब ज अंदरला हिस्साव देरे बित पर दिखाई दे रहा सी, वड़े वड़े कमरे बड़े सुन्दर ता अंगनल सजाई सान, मैं उना नू देख उस मुटियार दी रुची ते सुगरता दा अंदाजा बाखू भी ला सकता सी, जोदो मेरी या नजरां खिड की दे बार दे सद् तक फेले विशाल, जंगल ते पहियां ता उदी मोखक ता नू देखके मैं समझ गया क्यों किडी चीज सी जी ने इड़े पड़े लेके नौजवान ते उदी पहननू इस जगा आके रहन ले प्रेरत कीता, रहन ले इस अजीब ओ गरीव जगा नू चोड़ना भी अपने अजीब गल्ले जिनों सिर्फ सनकी क्या जा सकता है, है ना, स्टेपल्टन जो में मेरे विचारां दे जो आप जो बोलिया हुए, ये दे बाब जूद भी असी बड़े अराम नल रह रहे हैं, ते अपने आप जी काफी खोशां, क्यों बैरील, मैं कुछ गल्ता नहीं कह रह उत्री सुबेच सी हो, ओ काम मेरी तबियत दे आदमी ली बड़ाई मशीनी दे अका देन वला सी, बस इको गल्खा सी जिस करके मैं ओ काम कार रहा सी, उस काम करके मैनू नौजवान मुंडयानाल मिलन गिलन दा मौका मिल जानदा सी, उना नौजवाना दे दिमाग नू अप जिस नल साड़े स्कूल दे तिन मुंडे मार गए, बाकी पाज गए, तो इक जया जबर्दस चटका सी, जिस पे छो फिर संबले आई नहीं जया सकया, मेरी सारी जमा पुंजी उस्ट डूब गई, बस फिर मैं थे आगया, जे उना नौजवान मुंडया दे मज़ेदार क्योंकि बाटनी ते जाला जीदा मैंनू बेहद शौक है, मेरी मन मर जीदा काम में थे एक काम करन दा सीम मौक है, ते मेरी पैन्नू भी प्रकिर्टी नलो नहीं प्रेमें जिना के मैंनू, वैसे डॉक्टर वाट्सन तुसी खिडकी चों इस जंगल दे इलाके दा निरीखन कर देया हुया, इना ता समझी लिया हुएगा कि प्रकिर्टी ये ते अपने निर्चल रूप चो फैली हुए, पर फेर भी मैं समझ दा कि जगा शायत तो अड़ी प्यानू, उन्नी पसांद नी जिन्नी के तो आनू, नहीं नहीं ये हुजी कोई गाल नहीं, वो काल नल बो दाने, विचारे सर चारलस वी एक बड़े शांदार दोस्त सन, असी उन्ना नू चंगी तरह जान दे सी, मैं दास नहीं सगधा कि उन्ना दी मौद दा मैंनू के ना जबर्दस दुख पहुंचे है, जे मैं आज दुपयर बाद सर हेंडरी नाल मुलाकात ली पहुंच जानत जाएगे कि जदो तक को अपने नमे महाल तो पूरी तरह जानू ना हो जान, उदो तक होना दिया कुछ मुश्कला असान कर देगे, कि तुसी उपर चलके मेरा केट पतंग संग्रया देखना पसांद करोगे, डॉक्टर वाच्सन, मैं समय दा इंग्लेंड दे दखन उस बदकिस्मत टट्टू दी मौत ते उप्यान का वास जड़ी बासकर विले परवार दी उस दुखदाई कहाणी नाल जुड़ी होई सी, इना सारीयं गल्लाने मेरे दिमाग नू थोड़ा उदास्ते बोजल जया करता सी, ते सब तो वड़ा ता मिस स्टेपल टंदी इस पस्ट चे तावनी दा परवाव सी, जेडी उने इन्नी जवर्दस्त उतेजना नाल देती सी, के मैंनो इस बारे किसे कसंदा कोई शक नहीं सी, के कोई बड़ा डूंगा ते गंबीर कारनो दे पिच्चे जरूर लिक्या, दुपैर दे खाने दे सदेनू बड़ी सजनता ना असवी कार करदा होया, मैं अपनी वापसी दे सफरते तुर्पिया, मैं उसे कावली पक डंडी राइंग हेटा उतर रहा सी, जिस्तो उसी आये सी, मेरे ख्याल चो थे जरूर कोई ना कोई शौर्टर काट सी, उना लोकां लई जेडी उसे उलाके नू चंगी तरा जान दे स क्योंकि सडक तक पहुंचन तो पहले ही मैं पक डंडी देके नारे एक पत्तर उत्ते बैठी, मिस स्टेपल्टन नू देख के हरान रह गया, उदा सुंदर चेरा खेचल कारण लाल सुए होया सी, तियो अपने दोमई हाथ गोदी चे रखी अपने उखडे साहा नू कबू क मैं तो उन्हों फड़न लेए सारे रस्ते दोड़ दी आया, मिस्टर वाट्सन नू बोली, मैं निकाल नलप अजगे आया, कि अपना हैट चुकंदा भी समानी मेरे को, मैं बहुती देर रुक भी नहीं सकती, वरना मेरे प्रानू पता लाग जाएगा, मैं तो उन्हों दसन पर मैं यह कि मैं पूल सक्दा मिस्टेपल टन, मैं क्या, मैं सर हैंड्री दा मितर रहां, तो उन्हों दे सुख के लियां दे हित बारे सोचना, मेरा सब तो वड़ा फारज है, हुन तुसी मैंनो दसो कि तुसी इस गाली इनने बेचैन कि उसी कि सर हैंड्री वापस लंदन चले जाओं, इन्हों इक और दी सान की समझो, डॉक्टर वाट्सन, उन्हें किया, जो तुसी मैंनो होर चंगी तरहां जाओगे, तो उन्हों पता लग जाएगा, कि जो कुछ भी मैं कहन नहीं है, जा कर दी हैं, उदी हर वारी कोई वजा मैं नहीं दा सकती, कह गर मैंनो ख आप साफ कुछ दास देओ, मिस स्टेपल्टन, जो दोंदा मैं इती आया, मैनो अपने एर्द गिर्द पर चित तर जाए, पर चामे कुम दे मैसूस हो रहे ने, जिंदगी यो ग्रेट ग्रिम पेन मायर दी दलदल वर्गी बनके रह गई है, जिस्ट कोई राद असन वड़ जोप भी हो गई, जो तो उने जवाब देता कि उदी आखां बिच फेर स्थिरता आ गई सी, तो उसी था एक सदारनगाल नो विशेश बना रहे हो, डॉक्टर वाट्सन, वो बोली, मेरे पर आनू ते मैनू चारलस दी मौदा बड़ा बड़ा चटका लगा है, साधी उना नालचंगी जान पचान थे, काफी मेल जोल हो गया से, क्योंकि उना नो जंगल दाई लाका पसां सी, तो आम तो रहती इदर सेयर कर दे हो, साधीकार बहला आ जान दे से, वो अपने परवार नो लगे स्राप, तो वी किसे, तो वी खासे पर बावत सी, अक्सर उस बारे गल कारण होएगा, जो तो मैंनो पता लगया कि उपरवार दा एक होर मेंबर एती रहन ले आ रहे हैं, तो मैंनो बेहत दुख होया, क्यों विचारा भी इस प्यानक्ष सुराप दे, चक्कर चो फसन जा रहे हैं, इसलिए मैं सोचया कि मैंनो उस विचारे नो सावधान कर देना पता है न, मैं इस तरहां दी बक्वास तो यह केन नहीं कर दा, पर मैं कर दी हैं, जे तो अड़स सर हैंडरी ते थोड़ा बहुत वी पर बावे, पगवान ली उननो इस मन्हूस जगा तो कि ते दूर ला जाओ, जेड़ी उनना दी खानदान ली हमेशा तो यह विनाश दा कारण रही है, दुनिया बड़ी वड़ी है, आखरो किसी अजे खतरनाक जगा ते क्यों रहना चाओंदे ने, जिती उनना दी जान ली खतरा पैदा हो सकते हैं, क्योंकि खतरे आना लखेडना ही सर हैंडरी दा शौक है, इननो तुसी उनना दा जनम जात सुबा भी कह सकते ह मैंनो डार है कि जे तुसी कुछ हुने किया है, उस नालो बाद इस बारे होर कोई ठोस जानकारी नहीं दे सकते, तो समय लोके सर हैंडरी नो, ये तो किदरे दूर ला जाना बिलकुल असंभवे, मैं कोई ठोस जानकारी नहीं दे सकती, क्योंकि एदे इलावा होर कोई जान कारी मेरे कुल है यह नहीं मिस स्टेपल्टन मैं तुन एक हो र सवाल करना चाना मैं किया जे तुसी यह दे इलावा मैंनू कुछ नहीं दा सकते तफ ज़दो तुसी पहली वारी मैंनू मिले सी उदो तुसी एक कि उंचान्द आधिया झाल पर जैने तो अदे पर आणू पता ना लगे क्यों इसे गल चता जया कुछ है ही नहीं सी जिते औनू जाके से होनू किसे किसंदा कोई इतरास होगा मेरे परादी दिली इच्छा है कि हवेली अबाध हो जाए क्योंकि उधा ख्याल है कि इस नाल जंगल चरेंड वाले ग्रीब बंद अपला होएगा पता लगन तो बड़ा नराज होएगा कि मैं कोई अजयी गल कह देती है जिस करके सर हैंड़ी वापस चले गए पर मैं अपना फर्ज पूरा किता है हुण मैं इस तो अगे कुछ और नहीं कहांगी हुण मैंनों वापस जाना चाहिए दै वर्ना मैंनों बहुत देर गाइब देख कि मेरे प्रानु एहुँ शाक्वाईगा कि मैं तोनु मिली यां अच्छा गुडबाई वो यक दाम पल्टी ते कुछ मिंटा विची उत्ते पसरियां चे टाना चो गाइब होगी ते मैं अन्जानियां शंकावा नलकिर्या पारी दिमागती पेरानल बास्कर विल्ली हाल दिरस्तेती वापस तुर्प्या तन्वार